Updates के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
कोरोना वायरस के मामले दिन प्रतिदिन देश में बढ़ते ही जा रहे हैं। महाराष्ट्र के बाद अब कई अन्य राज्यों में भी कोरोना पॉजिटिव मरीजों के आंकड़ों में बढ़ोतरी होती नजर आ रही है। COVID-19 का प्रकोप उत्तर प्रदेश में अब बढ़ने लगा है। ऐसे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसके प्रकोप को रोकने के लिए एक और सख्त कदम उठाया है। जानकारी के अनुसार यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी में बढ़ते कोरोना वायरस के कहर को देखते हुए प्रदेश के सारे बॉर्डर को पूरी तरह सील करने के आदेश जारी किए हैं। सीएम योगी ने कहा है कि प्रदेश के बॉर्डर को पूरी तरह सील करें, सीमावर्ती क्षेत्रों में सतर्कता बरती जाए। साथ ही नेपाल राष्ट्र सहित अन्य राज्यों से बगैर अनुमति कोई प्रदेश में न आने पाए। इसके लिए योगी प्रशासन ने सारी तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। साथ ही सीएम योगी ने अन्य राज्यों से आ रहे प्रवासियों के लिए निर्देश जारी किए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि अन्य राज्यों से आ रहे प्रदेशवासियों के लिए बड़े क्वारंटीन सेंटर और शेल्टर होम जल्द से जल्द बनाने के आदेश दिए हैं, ताकि अन्य राज्यों से आ रहे प्रदेशवासियों को कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। बहरहाल बता दें कि उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस के कारण हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार आज सुबह भी करीब 15 से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। साथ ही यूपी के कई शहर हॉटस्पॉट बनते जा रहे हैं। ऐसे में सीएम योगी इस महामारी को रोकने के लिए राज्य में हर संभव प्रयास करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही जनता के लिए लॉकडाउन में कोई परेशानी ना हो, उसके लिए भी हर प्रकार के कदम उठाए जा रहे हैं।